जिस ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने बड़ी गंभीरता दिखाई थी और जिस ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने सभी विभागों के कर्मचारियों को ये कहा था कि अगर आप इस ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम पोर्टल के ऊपर अपने आप को रजिस्टर नहीं करवाएंगे तो आपकी तनख्वाहें रोक दी जाएंगी। इसके लिए बाज़ाब्ता एक लंबा चौड़ा ऑर्डर भी निकला था। ये 12 अक्टूबर 2022 को ऑर्डर निकाला गया था और इसको ये कहा गया था कि ये जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम है ये 17 अक्टूबर 2022 से अवेलेबल होगा और आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। और एक्सेस करने के बाद तमाम डिपार्टमेंट से ये कहा गया था कि आप जो है तमाम कर्मचारियों से ये कहें कि वो इस human resource management system portal पर जाएं और अपने आप को अपने सीपीआईएस नंबर और के ज़रिए रजिस्टर करें और बेसिक और जो बाकी सर्विस रिलेटेड डिटेल्स हैं उनको वहां पर वो मॉडिफाई भी कर सकते हैं। और इसी के आखिर में ये कहा गया था कि अक्टूबर के महीने की सैलरी उन्हीं सरकारी कर्मचारियों को दी जाएगी जिन्होंने अपने आप को Jammu Kashmir human resource management system portal के ऊपर रजिस्टर किया होगा और जिन्हें कंसर्न डीडीओ वेरीफाई करेंगे। जब ये ऑर्डर आदेशनामा आया, इसके बाद एक और आदेशनामा निकाला गया। ये निकाला गया 15 दिसंबर 2022 को, जिसमें यह कहा गया कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करने के लिए जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने एक ऑर्डर निकाला, तमाम डीडीओज को इसको लेकर सूचित किया और सभी से यह कहा कि वो जाकर Jammu Kashmir human resource management portal के ऊपर रजिस्टर करें और अपनी सर्विस डिटेल्स जो हैं वो कंसर्न डीडीओ को वेरिफिकेशन और अपडेशन के लिए फौरन फॉरवर्ड करें। और उसके बाद साथ में तमाम डीडीओ से यह भी कहा गया था कि आप अक्टूबर के महीने की सैलरी उन्हीं सरकारी कर्मचारियों को देंगे जिन्होंने अपनी सर्विस डिटेल्स इस पोर्टल के ऊपर अपनी सर्विस डिटेल्स इस पोर्टल के ऊपर अपडेट की होंगी और डीडीओ ने उसे वेरीफाई भी किया होगा। लेकिन देखा ही गया कि डीडीओज ने, ये GAD ने कहा कि डीडीओज ने बहुत सारे कर्मचारियों को उनकी वेरिफिकेशन किए बगैर, उनकी सर्विस डिटेल्स की वेरिफिकेशन किए बगैर उनको तनख्वाहें रिलीज कर दी। और इसको लेकर उन्होंने कहा कि सरकार ने इसको बड़ी गंभीरता के साथ देखा है और ये भी उनसे कहा कि आप एक हफ्ते के अंदर अंदर बताएं कि आपने आखिरकार Jammu Kashmir सरकार का जो आदेशनामा था उसको मानने से इनकार क्यों किया गया। उसके बाद दोबारा से तमाम डीडीओज को कहा गया कि आप वेरिफिकेशन करें सर्विस डिटेल्स, कर्मचारियों की सर्विस डिटेल्स को, रजिस्ट्रेशन को एक हफ्ते के अंदर अंदर, और उसके बाद जेके Jammu Kashmir human resource management system portal के ऊपर उसको अपडेट करें। इस ऑर्डर के आने के बाद Jammu Kashmir लद्दाख High Court के रजिस्ट्रार जनरल संजीव गुप्ता, उन्होंने एक सर्कुलर निकाला 27 दिसंबर 2022 को। उन्होंने ये कहा कि 12 अक्टूबर 2022 को तमाम सरकारी कर्मचारियों को कहा गया कि आप Jammu Kashmir human resource management system पर जाएं और अपने आप को अपना सीपीएस नंबर लेकर उस पर रजिस्टर करें और अपनी बेसिक और सर्विस डिटेल्स वहां पर मॉडिफाई करें। उन्होंने ये कहा कि जब फैक्चुअल पोजीशन ऑनरेबल चीफ जस्टिस उनकी नॉलेज में लाई गई और उनसे ये पूछा गया कि आप बताएं आप पर, आपका इस पर विचार क्या है और आपके आदेश क्या हैं। तो इस पर जो honourable chief justice Jammu Kashmir Ladakh high court के हैं, उन्होंने ये कहा कि क्योंकि ये जो जानकारी है ये जुडिशियल ऑफिसर से जुड़ी हुई है, ये ऑफिसर से जुड़ी हुई है, हाई कोर्ट के स्टाफ से जुड़ी हुई है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के स्टाफ से जुड़ी हुई है और ये इंफॉर्मेशन जो सर-, 12 अक्टूबर 2022 के सर्कुलर के, अ, मुताबिक मांगी गई है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम के ऊपर अपडेट करने के लिए, कहा यह गया कि ये already central, centralised personal information systems को सीपीआईएस कहते हैं, ऑलरेडी ये तमाम डिटेल्स वहां पर डाल दी गई हैं, तो इसलिए अलग से दोबारा एक और पोर्टल के ऊपर इन तमाम डिटेल्स को शेयर करने का कोई औचित्य नहीं बनता। यानी कोर्ट ने वही कहा जो बहुत सारे और सरकारी कर्मचारी भी कह रहे हैं कि जब आपने सेंट्रलाइज्ड पर्सनल इंफॉर्मेशन सिस्टम के ऊपर तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात सरकारी कर्मचारियों की ले ली हैं, उसके बाद दोबारा से एक और पोर्टल के ऊपर वही जानकारी सरकारी कर्मचारियों से मांगना समझ से परे है। और इसलिए इस बुनियाद पर Jammu Kashmir लद्दाख हाई कोर्ट ने कहा कि इन डायरेक्शंस की बुनियाद पर जुडिशियल ऑफिसर्स, ऑफिसर्स और हाई कोर्ट का जो स्टाफ है, Jammu Kashmir लद्दाख हाई कोर्ट का स्टाफ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का स्टाफ, इन तमाम को यह कहा गया कि आपको कोई जरूरत नहीं है खुद को रजिस्टर करने की या अपनी information Jammu Kashmir human resource management system के पोर्टल के ऊपर जो GAD का सर्कुलर है उसके ऐन मुताबिक, अ, अपनी डिटेल्स वहां पर डालने की कोई जरूरत नहीं है। हमने already centralised personal information system में ये तमाम तफसीलात दे दी हैं, इन तफसीलात को दोबारा से शेयर करने में को, श-, शेयर करने का कोई मतलब नहीं बनता। यानी हाई कोर्ट ने साफ तौर पर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को ये कहा है कि जब हमने एक बार हमारे तमाम कर्मचारी, हमारे तमाम जितने भी अ, कोर्ट, कोर्ट में काम करने वाले कर्मचारी हैं, जब इन तमाम लोगों ने अपनी डिटेल्स, अ, आप, एक बार आपके साथ central pers-, centralised personal information system में शेयर कर दी हैं, तो अब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम के ऊपर दोबारा से उन्हीं डिटेल्स को शेयर करने का कोई मतलब नहीं बनता। और इसमें रजिस्ट्रार जनरल जो है उन्होंने साफ तौर पर आप, अगर आप देखेंगे, उन्होंने कहा है कि ये बात उन्होंने रजिस्ट्रार जनरल ने साफ तौर पर कहा है कि उन्होंने ये तमाम तफसीलात जो Jammu Kashmir लद्दाख हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनके सामने रखी, उनसे कहा कि आप बताइए कि इस मामले में आपकी डायरेक्शंस क्या हैं। तो उन्हें जब पूरी तफसीलात बताई गई, उन तफसीलात को सुनने के बाद चीफ जस्टिस ने भी यही कहा कि अगर एक बार आपने सेंट्रलाइज्ड पर्सनल इंफॉर्मेशन सिस्टम में तमाम तफसीलात दे दी हैं, उसके बाद दूसरे किसी सिस्टम के ऊपर या दूसरे किसी पोर्टल के ऊपर दोबारा से उन्हीं डिटेल्स को शेयर करने का कोई औचित्य नहीं रहता, कोई मतलब नहीं बनता। और यह भी कहा गया, जिसे उन्होंने लिखा है खुद, factual position was brought to the notice of Honorable the Chief Justice for soliciting orders and his Lordship upon Perusal has been pleased to direct as under. तो उसमें उन्होंने डायरेक्शन उनकी सीधा बताई, वो डायरेक्शन उनकी है और उनके अल्फाज हैं, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन जुडिशल ऑफिसर्स से ऑफिसर्स से हाई कोर्ट के स्टाफ से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के स्टाफ से जुड़ी हुई है। और इसमें गवर्नमेंट का सर्कुलर नंबर 35 जेके GAD 2022 12 अक्टूबर 2022 को जो सर्कुलर आया है, जिसमें यह कहा गया है कि Jammu Kashmir human resource management system पर आप अपने आप को रजिस्टर करें। तो चीफ जस्टिस चीफ जस्टिस साहब, chief justice Jammu Kashmir Ladakh high court, उन्होंने ये कहा कि ये ऑलरेडी हमने information centralised personal information system के ऊपर अपलोड की हुई है, इसलिए कोई ज़रूरत नहीं है कि दोबारा से Jammu Kashmir human resource management system portal के ऊपर इसको रजिस्टर किया जाए। बहुत सारे सरकारी कर्मचारी भी यही कह रहे हैं कि अगर हमने एक बार सेंट्रलाइज्ड पर्सनल इंफॉर्मेशन सिस्टम में तमाम डिटेल्स दे दी हैं, उन्हीं डिटेल्स को दोबारा से Jammu Kashmir Jammu Kashmir state human resource management portal के ऊपर डालने का क्या मतलब बनता है। दो दो पोर्टल्स की कंप्लायंस करें या हम अपना काम करें। बहुत सारे सरकारी कर्मचारी ये भी कह रहे हैं कि जितना डिजिटाइज Jammu Kashmir की सरकार ने काम को किया है, वो उस डिजिटलाइजेशन से Jammu Kashmir की सरकार को, कर्मचारियों को भी फायदा हो रहा है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जितना ज्यादा आप डिजिटाइज कर रहे हैं, जितना ज्यादा आप इस स्ट्रक्चर को कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं और जितनी ज्यादा रिलायंस आपकी इंटरनेट के ऊपर और जितनी ज्यादा रिलायंस आपकी वेबसाइट्स के ऊपर है, वो रिलायंस खतरनाक भी हो सकती है। क्योंकि बड़ी बार उन्होंने ये भी कहा कि आपने देखा एम्स का सर्वर अगर हैक हो सकता है, यहां पर आपने सारी पर्सनल इंफॉर्मेशन, सारी जितनी भी पर्सनल ऑफिशियल इंफॉर्मेशन, सर्विस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, कर्मचारियों का पूरा पूरा रिकॉर्ड जो है वो ऑनलाइन आपने ऑनलाइन अवेलेबल है। ऑनलाइन अवेलेबल होने का मतलब ये नहीं कि लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं, सिर्फ सरकार अपने लेवल पर एक्सेस कर सकती है। हालांकि जो इन चीज़ों के माहिर हैं वो कहते हैं कि तीन लेयर्स के अंदर है ये सारे का सारा डाटा, ये एक्सपोज कभी भी नहीं डाटा हो सकता है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि हैक हो जाए, मतलब ही नहीं बनता कि ऐसी कोई बात हो जाए। लेकिन अगर All India Institute of Medical Sciences का सर्वर हैक हो सकता है, अमेरिका के इतने बड़े बड़े सर्वर्स हैक हो सकते हैं, रशिया के सर्वर्स हैक हो सकते हैं, तो ये कहना कि Jammu Kashmir के सर्वर्स हैक नहीं होंगे, ये अक्लमंदी नहीं है। ये वो लोग कहते हैं जो डिजिटल दुनिया से और डिजिटल दुनिया में जो कुछ होता है उससे वाकिफ हैं। बहरहाल जहां तक सर, सरकारी मुलाजिमों का ताल्लुक है, वो सभी इस बात को लेकर परेशान हैं कि हम कितने कंप्लायंसेस करें, कितना ज़्यादा डिजिटल मोड पर हम लोग जाएं। डॉक्टर से आप बात करें तो डॉक्टर आपको ये कहते हैं कि जनाब एक तरफ हमको पेशेंट देखना है, दूसरी तरफ हमने हमें पेशेंट की डिटेल्स अपने यहाँ डिजिटल मोड पर डालनी है और सारी डिटेल्स हमको डिजिटल मोड पर जो है एंटर करनी है। वो जब सारी डिटेल्स हम एंटर करते हैं, उसके बाद जाकर हम दूसरा पेशेंट देखेंगे। तो उन्होंने कहा Jammu Kashmir में हालात ये हैं कि किसी भी डॉक्टर के पास ना तो उसका अपना पीए है, ना उसका असिस्टेंट है, कुछ भी नहीं है, अकेला वो खुद है। और उसके बाद पेशेंटों की भीड़ इतनी है, रश इतना रहता है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कि अगर जब आप एक पेशेंट देखते हैं उसके बाद उसकी एंट्री करने में कम से कम आपको 3 से 5 मिनट का समय लगता ही लगता है। तो अगर मान लीजिए आप कार्डियोलॉजी सुपर स्पेशलिटी के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में चले जाएं और वहां ओपीडी उनकी देखें तो लगभग रोज का 400-500 पेशेंट वहां बाहर होता है। तो 500 पेशेंट आपको 10 बजे से लेकर 5 बजे तक देखना है। उसमें आप सोचिए कि एक पेशेंट को कितना समय मिलता होगा। और उसके बाद जैसे मैंने आपको कहा कि ऑनलाइन डिटेल्स एंटर करना, एंटर करने के बाद प्रिस्क्रिप्शन, वो तमाम तफसीलात डालनी। हालांकि गवर्नमेंट ने ट्रांसपेरेंसी के लिए किया है, पर इस ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करने के लिए स्टाफ की जरूरत है। और उसके बाद कॉम्प्लेक्सिटी जितनी ज्यादा स्ट्रक्चर में होगी उतना ज्यादा कर्मचारियों के लिए दिक्कत होगी। जैसे High Court ने भी कहा कि अगर आपने सेंट्रलाइज्ड पर्सनल इंफॉर्मेशन सिस्टम के ऊपर तमाम डिटेल्स ले ली हैं, उन्हीं डिटेल्स को आप Jammu Kashmir human resource management system के पोर्टल पर ट्रांसफर कर सकते थे, लेकिन आप वो कर नहीं रहे। उल्टा आप कर्मचारियों से ही कहते हैं कि आप सीपीआईएस पर भी खुद को रजिस्टर करवाएं, उसके बाद आप ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पोर्टल पर भी खुद को रजिस्टर करवाएं और अन्य कई और पोर्टल्स हैं जिन पोर्टल्स के ऊपर आपकी रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, अगर नहीं होगी तो आपकी तनख्वाह बंद कर देंगे। लेकिन High Court ने इस मामले का, जैसे मैंने आपको कहा, नोटिस लिया और chief justice Jammu Kashmir Ladakh high court उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि हमने एक बार सीपीआईएस में आपको तमाम डिटेल्स दे दी हैं, अब Jammu Kashmir human resource management system portal पर दोबारा से डिटेल्स डालने का कोई मतलब नहीं बनता। तो यानी High Court, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जितने भी ऑफिसरान हैं, जितने भी मुलाजमीन हैं, कोई भी अपनी detail Jammu Kashmir human resource management system portal पर शेयर नहीं करेगा।